किसान साथियों नमस्कार, बात कर लेते हैं लहसुन को लेकर तेज़ी मंदी रिपोर्ट क्या कह रही है और लहसुन की जो अपडेट रिपोर्ट है क्या कह रही है। किसान साथियों, जो चाइना का लहसुन है अवैध तरीके से इंडिया की मंडियों में आ रहा है, तो ऐसे इस लहसुन को रोकथाम करने के लिए व्यापारी भाई और किसान भाइयों ने कई बार जो मंडियाँ हैं वो बंद भी की हैं और आज भी कई मंडियाँ बंद भी रही हैं। तो ऐसे में कैसा रहा माहौल, कैसी अपडेट, कैसी रिपोर्ट लहसुन को लेकर हर जानकारी हम आप तो आप तक इस वीडियो में पहुंचाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं आज की ताज़ा अपडेट, ताज़ा रिपोर्ट को लेकर। किसान साथियों, अगर सबसे पहले बात करें जो किसान भाइयों में नाराज़गी देखने को मिली है अवैध तरीके से जो लहसुन आ रहा है, ज़्यादातर मोस्टली जो लहसुन है वो नेपाल बॉर्डर से ही आ रहा है, नेपाल के तरीके से, क्योंकि चाइना नेपाल को देता है और नेपाल के ज़रिए वो सस्ता लहसुन लाकर इंडिया में अच्छे दामों में बेच सकते हैं। क्योंकि अभी इंडिया की जो मंडियाँ हैं वहाँ पर लहसुन का जो भाव है काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से उछाल पे है। तो ऐसे में सस्ते दामों में ख़रीदा हुआ लहसुन चाइना का जो केमिकल के द्वारा बनाया होता है और केमिकल का जो लहसुन है इंडिया के लोग खाते हैं तो उस इंडिया के लोगों का नर्वस सिस्टम फेल होता है, मतलब बीमारी का जड़ जिसे हम कह सकते हैं, कई तरह की जो बीमारियां हैं वो फैलती हैं उस लहसुन को खाने से। तो हम तो ये कहते हैं, मेरा अनुरोध है सभी किसान भाइयों से, प्लीज़ चाइना का लहसुन ना खाएं, क्योंकि चाइना का जो लहसुन है ख़रीदारी में ज़्यादा चटक सफ़ेद होता है और अगर आप पलट के देखेंगे तो वहाँ पर भी कोई दाग धब्बे नहीं होते। इंडिया के लहसुन की पहचान ये है, इंडिया का लहसुन थोड़ा दगीला होता है और साफ़ सुथरा नहीं होता, क्योंकि अपनी जो मट्टी है ना उसका भी थोड़ा कहीं ना कहीं जो असर है वो देखने को मिलता है। तो प्योर चटक साफ लहसुन आप ना खरीदें, अपनी सेहत से खिलवाड़ ना करें। और किसान साथियों, तेज़ी मंदी रिपोर्ट की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं तेज़ी मंदी रिपोर्ट है काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। लहसुन का जो भाव है उछाल पर है सभी मंडियों में। आज मंडियां, मंडियों की जो स्थिति है मोस्टली नब्बे परसेंट मंडियाँ बंद रही हैं, क्योंकि चाइना के लहसुन का रोकथाम करने के लिए प्रदर्शन, क्योंकि भारत सरकार ने, अपनी सरकार ने चाइना का लहसुन पहले ही बैन कर रखा है। जो अपनी इंडिया की सरकार है इसने चाइना का लहसुन बैन रख, बैन कर रखा है। और ऑल ओवर विश्व की बात करें तो सबसे नंबर वन लहसुन सेलर तो केवल चाइना है और दूसरे स्थान पर अपना इंडिया आता है। लेकिन अब विदेशों की बात करें तो विदेशों में भी इंडिया के लहसुन की ज़्यादा डिमांड बढ़ती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि इंडिया के किसान भाई बहुत मेहनत से लहसुन को उत्पन्न करते हैं, ज़्यादा केमिकल यूज़ नहीं करते। और चाइना वाला क्या करते हैं, चाइना के जो किसान हैं, चाइना वाले जो लोग हैं वो ज़्यादातर मोस्टली केमिकल यूज़ करके अपनी फसल को तैयार करते हैं। लेकिन ऐसा इंडिया में नहीं, इंडिया में बहुत स्वच्छ लहसुन होता है तो खाने में स्वादिष्ट होता है और उतना नर्वस सिस्टम फेल नहीं करता, बहुत अच्छा लहसुन होता है अपने इंडिया का। तो मेरा सभी व्यापारी भाइयों से अनुरोध है, क्योंकि अभी जो तेज़ी का माहौल है, अपडेट है, रिपोर्ट बहुत शानदार देखने को मिल रही है, तो मंडियों की जो स्थिति है कहीं ना कहीं हद तक बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। बीस हज़ार प्लस का जो भाव है मंडियों में देखने को मिल रहा है लहसुन को लेकर, और आने वाले समय में उम्मीद है कि अच्छा तेज़ी बना रहेगा। तो तेज़ी मंदी जो रिपोर्ट है कहीं ना कहीं हद तक बहुत शानदार देखने को मिल रही है किसान साथियों, हम कह सकते हैं बहुत ही अच्छी देखने को मिल रही है इस समय। किसान साथियों, जो लहसुन का भाव है कहीं ना कहीं हद तक बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है।